मसूरी देहरादून मार्ग पर लोगों द्वारा सड़क किनारे किए गए अवैध निर्माण और अतिक्रमण को लेकर जिला प्रशासन द्वारा चिन्हीकरण कर सभी अवैध निर्माण और अतिक्रमण को एक सप्ताह के भीतर हटाने के निर्देश दिए गए थे, जिसके बाद जिला प्रशासन द्वारा सभी को नोटिस देकर स्वयं चिन्हित अतिक्रमण और अवैध कब्जे को हटाने के निर्देश दिए गए हैं, जिसको लेकर मसूरी देहरादून मार्ग पर सड़क किनारे के दुकानदारों द्वारा मंगलवार को अपनी दुकानों को बंद कर जिला प्रशासन और मसूरी देहरादून विकास प्राधिकरण के खिलाफ आक्रोश व्यक्त किया है। उन्होंने कहा कि उनके द्वारा कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी से भी जिला प्रशासन और एसडीएम द्वारा की गई कार्यवाही को रोकने के लिए आग्रह किया गया था, जिस पर उनके द्वारा आश्वासन दिया गया था, परंतु उसके बाद भी लगातार जिला प्रशासन और एसडीएम द्वारा दुकानदारों को नोटिस भेजकर उनका मानसिक उत्पीड़न किया जा रहा है, जिसको किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
जो गलत तरीके से बनाई गई हैं या इंक्रोच की गई हैं, उनको सभी को नोटिस दे दिया गया है और सभी को बता दिया गया है कि रहते समय रहते ही अपने लेवल पे ही उसको या तो हटा लें या डिमोलिश कर लें। अदरवाइज़ हमारी टीम जो है, दो टीम्स बनाई गई हैं, एक कुठाल गेट से ऊपर, एक कुठाल गेट से नीचे, वो फिर कार्रवाई करेंगे।
ग्रामीणों ने कहा कि जिला प्रशासन और मसूरी देहरादून विकास प्राधिकरण मिलकर उनका उत्पीड़न कर रहे हैं।
हमारा तो कहना यह है कि जो अतिक्रमण है वो तो हमने पहले भी हटाया है। 2019 में भी इनकी टीम आई थी। कोल्लू खेत गांव में और भट्टा गांव में किसी भी दुकान पे जेसीबी नहीं लगी है, सबने अपना अपनी दुकानें खुद हटाई है। और आज भी अगर कोई अतिक्रमण के दायरे में आता है, अगर आज भी अतिक्रमण के दायरे में कोई आता है तो वो हटने के लिए तैयार है। लेकिन एमडीडीए की भाषा में जो 100 मीटर पीछे है, 50 मीटर पीछे है, उसको भी ये वैध और अवैध की भाषा देते हैं, जबकि मसूरी वाले हमारा नक्शा पास नहीं करते, एमडीडीए वाले।
उन्होंने कहा कि क्यारकुली भट्टा ग्राम क्षेत्र की चकबंदी नहीं की गई है, जिसके कारण उनको भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि उनका बंदोबस्त न होने के कारण उनके नक्शे पास नहीं हो पाते और न ही प्राधिकरण के नियमों का पालन कर पा रहे हैं। ऐसे में सरकार द्वारा पहले नीतिगत फैसला लेकर उनके क्षेत्र का बंदोबस्त करें, जिससे कि वह नियम अनुसार कार्यवाही कर सके। newz studio उत्तराखंड के लिए मसूरी से सुनील सोनकर की रिपोर्ट।